स्वान श्री राम श्री राम कंद्र को जाएं और राम कंद्र दीता को जाएं और लक्षुनी और विश्चु के स्वान दोनों सुभाए मान हुए दी ये ये वंग प्रतिवर्शुते वठीका चार में भूनाने कि दीता राम के त्वरुप का द्रवन करते हुए लिखा है कि दीता जी राम संपर जी के हृदय में एट लिखी जैसे कोई गा करके छिप जाय दी ने वो फिन हुई दीता ऐसी रहती थी जैसे प्रतिजिम पढ़ रहा हो राम के हुदय में लिखी पे वो जैसे किसी ने सक्षीर बना दी हो जैसे किसी ने पथर पर मुर्टी सोच दी हो जैसे किसी ने उनको हुदय में जाल दिया हो जैसे किसी ने सच द्रमेट से घजित कर दिया हो जैसे वहां उनको ही भीच कर दिया गया हो इस परकार श्री जानकी जी जो है भदन्वान स्री लाम्संद्र की कामना के द्वारा फीलिक होकरके उनके हिपय में रहती सी और एक दिरंतर वहीं मुदाद करsis आया ने है कर दो कर दो कर दो औरा कर दो Math्र कर दो नाग्तिमन्य आयजा दो ड़िवें दियता दियता नशया दियता चास्वभाटें प्रभुवे रिश्वान स्वाद्मान दौवात्मयं तर्श्मय स्व्री गुरुमुरुते नंदे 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 नंदें शृषिखक्तना मुर्थघयो ट्रिक्तुद्वार्टंप्ते प्र न्वाद किंग ज्यानतो प्वाद सुबाद शृषिकूरना थतीoshima थाम्रशडना फानत बात्तना वित्तना यत्तं परक्षादर्णाय वत्परता मन्यमाना महांतः स्वामतर्यो मुप्रशांतं परिनति दुरं प्राह्मत दुनंदबंते स्वादर्ण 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 व्हुषराम्यरा महत्रायराव'm याथ्टेम प्रहेरें, देधधु स्थिछंग भीड़ करें, रिक्रमाय रामः प्रहें रामापप्राय रामः प्रहें, राद्मु छोने थे विवें मृड़ाय थे नात्ततततत्ततत्तत पृत्रीन आत्ततत्तत estét आप बाल कांड में बुल बुख पर पात ने घुए स्वयम नाराएं विष्ट में लगवान्दा और यही जगत की इस्टारण और वेश्ट में जुदा हगे तम्सम महानितम कहें कर दो गुरुष्टू की जिस्त महा गुरुष्टू का प्रभियादमी करता है जिश्वामित्र ने कहा आहा स्वेजी महात्मानम बुख फेल वेदा अमेतम जो है वहान प्रभियादमी महात्मानम बुख और कश्यप में अपनी सुपित में तोवन आधियाने अदेश्यय करदे अचिन के वाईभाव और बड़क्रशांसर की बादंदिया सस्थे बड़े और सब देवताओं में बड़े वद्वान हैं अभी कम मेंगरे शुष्णों यहीं सब्सक्राइब अब अजुद्या काण प्रारप करते हैं और इसमें जितली आज यह दुन है इन सब गुरों से रहे और अजुद्य की अनंत करियार हमें से लुक्त हैं तरवार प्राप करते हैं पहले कार्ण में जहां यह बताया कि रामायन के जो दायत हैं विर्पड़े उत्तम कुल में पैदा हिए हैं शुरेष्ट गुरु की प्रपावद को प्राप पहुरु में अनुरुबेद के रहत को जानते हैं और ताटका ताटके हमारी ताजी जोपी में जालने वाले के उनका धरतक करते हैं संकर्दी के धनुष को तोड़ते हैं और शुराम जी के हाथों से बैश्णव धनुष को ले लेते हैं जी सब जिसेशताओं से और सहचारणी सहखरमचारणी के इसे समयोग होता है यह सब बात बताएगा अब अजुध्या कांड में सब भगवान को शेष में भगवान को परतंत्र हैं शेष निष्खा लक्ष्मईगी में पारतंत्र निष्खा वरद्गी में और दासा निष्खा वरद्गी में यह सब जो ब्रक्षों के विश्विश्ख धर्म हैं उनका प्रतुतादन कर रहे हैं पहले कांड में परमेश्वर के परत्व का बरणन है और अजुध्या कांड में सब्लख्य का बरणन है कि जो इतने बड़े होते हुए भी इतने स्केला हुए जब भरत भी जाने लगे अपने मामा के घर मामा के साथ लेने के लिए दिवाजी कायट है जो अकेली घरत को लेने के लिए लेकिन घरत भी शक्त्रु है को लवनासुर आधी शक्त्रु को बारने वाले और निथ्य शक्त्रु जो है ज्यानिनों निथ्य वहरीना काम रूपेण कमसेज कुछ पूरेना न लेकर साधर के लिए शक्त्रु काम रूपादी है जो मन में रहते हैं उनको इन्होंने नश्ट कर दिया है सत्रु उनके मन में काम रूपादी विकार है जी नहीं इसलिए इसको लिए शक्त्रु में करने है मान दिया है सब को अब वो जाट करके वहाँ अपने इमामा के साथ सेके देश्मे रहने लगे और वो तो अपना वेशासमाजकी में इसका लाट क्रेंद करने लगे ओर दसरत भी बड़े फ्रेंचे अपने फुर्ट्रों का मरंच करते थे तरफ़ भी अपने चारों पुट्रों से बहुत प्रेम करते हैं। और उन चारों में राम जीते हुए उनका प्रेम बहुत इस्था। क्योंकि यह जो भद्वान राम सर्द्र हैं। यह देवताओं की प्रार्थना से रामर का बद करने के लिए महुष्यनूत में प्रगत हुए हैं। श्री राम की कारण कौसंद्या की बड़ी भारी शोभा हुई। यह जो श्री राम संद्र भाईवान हैं। यहां उस ज्यों की तरफा है। श्री राम सर्द्र के लड़ी और का बदीने काण्यवान है। गुरों का केवल उज्जेश्ट बता देना कापी благा होता कुछ की थ्राद प्राद ही। कि जिए कौन है यह कुन है आम संद्र में है। यह कापी तर वही है। यदि केवल वाचनी प्रूप के पह दिया जाता है, ये बड़े दयानु हैं तो वह बाती नहीं है, वह वीद का प्रफंग आने पर मालूम पड़ता है, कि उनके हुदर में कितनी दया है, तो वही वह सुशील है, उनका श्रील बहुत ही उस्तम गोतिका है, पर ये बात ऐसे म मालूं नहीं पढ़ते जब सबरी का प्रसंग सुनाते हैं सब मालूं पढ़ता है कि कि तरी कुछी हो तो केवाइं प्रतिज्या मास्तर के गुरों का बरना नहीं होता फिर भी यहां एक कुछी गुरों की जी हुई है और वह इसलिए भी हुई है कि आजो जहां जहां राम चंडर के प्रसंगा में वहां समझ लेना चाहिए कि यहां किन गुरों का बरना है इस्तही रूप उपन्नस्य वीजवान अनसुद्धा बड़े सुन्दर है इतने सुन्दर है कि साप और विच्छूतक उनको देख करके अपना दुख पहुदेशे हैं इतने सुन्दर है और वीजवान है यो जो संकर्वी का धनुस है उसको तोड़ना मारिश को यह कभी बाहन से समुद्र में भेव देना और अनसुद्धा कभी किसी में दोश नहीं देखते हैं राम संदर का ये बुण है कि वो किसी में एक गल्पी नहीं निकाल दे हैं उनकी उपमा दुनिया में किसी को नहीं की जाकती अपने पिता से वी स्क्रेश्ट है हमेशा शांत रहते हैं और हमेशा उच्यमानों की परोशाम कोई कड़ी बात उनको कहें दे सब भी पड़ी को बलता के बोलते हैं और बाज भी बाज में नहीं पढ़ते हैं ये नहीं किसने ये बात कहीं तो आम आप उसको हरा के तोड़ेंगे उसके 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 सब्सक्रण करें जिसने कहा कहा और यदी कभी कोई जान में अन्जान में कोई बोड़ा का भी उसकार कर देए और कोई हजारों अपकार करें तो उसकी उनको याद ही नहीं आती, वो तो ऐसा समझते हैं कि वो तो मैं ही है, हमेशा जब जब पाँच मिनत का भी, दस मिनत का भी मौका मिले, करें इसनकही हो ऐसे साधनरिश फीडर में कि या रावुच़् हुए. जो सील में पढ़े हैं, जान में पढ़े हैं यान में आप न की बढ़े हैं, थील में बढ़े हैं, ऐसे संजन कुछ जो है, तो दिन राजू उमका मिले, कि बड़ी बिलक्षन की मद्बूर भाशन करते थे और पहले अपनी और से ही बोलना चुरू करते थे कि बिल जाए नया आजमी तो यह नहीं कि वो पहले प्रणाम करें तब बोलें पूर्व भाशी और हमेशा प्रिय बोलते थे और अपने बल बीजिका उसको कोई अभिमान नहीं था कभी जूट नहीं बोलते थे बृद्धू का आधर सबकार करते थे प्रजा उनके प्रभी बहुत प्रहिं करते थे और वेजी प्रजा की प्रवी बहुत प्रहिं करते थे प्रदय में पड़ी दयासी, प्रोध अपने ब्रत में था, ब्राह्मन का आदर रहते थे, दीन के ऊपर उनके मन में गृपा की धर्म को जानते थे, और जैसे दोड़े को लगाम लगा करके उसको अपने काबू में रखा जाता है, वे इसे रामसंद्रमद्वाद अपने मन औ अपने बर्ष्न रखे पे और पवित्र तार्थे उनका प्रेंद्वाद, जहां सनातन धर्म की बात आते हैं, वो यह नहीं कुछते कि ऐसा क्यों करें, वो यह प्यंते कि जब हमारे पिता ने पितामा ने ऐसा किया है, तो हम ऐसा क्यों न करें, उनकी विद्धी, उनकी उन पिता जो है, उसको पकड़ की अपने धर्म का बहुत हादर करते थे, दूसरे की कीर्थी पढ़ने से, दूसरे की महिमा पढ़ने से, अपने के दूसी मानते थे, ऐसे काम में कभी नहीं लगते थे, जो श्रेयत कर ना हो, और ना विरुद्ध दकार रुदी, एक आर्मी ने एक बार कहीं, तो उसके दुरुद्ध बोलने का अभ्यात नहीं था, उसमें रुद्धी नहीं थी, एक नहीं कहीं, एक नहीं कहीं, यदि कोई कहने वाले की हानी नहों या सुनने वाले की हानी नहों तो हर बात का दुरुद्ध करने की जहीज़त नहीं है, किसी नहीं कहा, कि पांच बज़ के उसक्त मिनट हो गए हैं तो दूसरे का नहीं नहीं शे बज़िए अब वो एक मिनट के लिए दूसरे की बात का जुरूद करना जो है उसका कोई अस्त नहीं होता है ना बुरुद्ध कतार की और जब आपस में बाद भी बाद हो गए तो एक कशा के बाद दूसरी सम्शाद गहस्पती के समान उसको भी थे है उनके शरीर में कोई रोग नहीं है अवस्था तरूह है बड़े वागनी है बदका बड़े है शरीर बड़ा सुड़ूल है और किस इस्थान में किस समय पत्या करना करना चाहिए इसको समझते है कितना बद है ये उनकों वालुम है उनके समान साजू तो वही है। इस तरह से स्थ्ष्ठ वहूं के सिर्वाण सुमी राम कंडर और ये तो जैसे राजा ददरत के बहुतर प्राण से। बहुतर मारे एक सांस तो वह होते हैं जो चलूर के जितक चलती है। ये दूसरी पांख है दसरफ के जो बाहर कलते हैं और जैके स्वास के बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता वो एड़ से इनक राम के बिना दसरफ जीवित नहीं रह सकते हैं हली महातियों नोने हिद्या गुरुमुष्ट के परी है और ब्रह्मचर्जब्रत के शिनातक है सांग वेद के हिस्ता है और इश्वस्त्रेश प्वेतुस्त्रेश्टो धनुर्वेद में वो अपने किताब दसरफ जीविते भी बहुत स्त्रेश्ट है उनके आज पास हमेशा कल्यान लोग रहते थे और वो कभी दीन नहीं होते से, सच जोते से और सरलता से बात करते से, कपट से बात नहीं करते से जहां बात में कपट का प्रवेश्ट हुआ कव वहां प्रीटी सुख जाते है विश्वास जहां कपट आया वहां विश्वास नश्ट हो जाता है और विश्वात जब नश होता है तो प्रेव को रहते ही नहीं, क्योंकि प्रेव का बाप विश्वात है, और कपट होता ही इसलिए है कि विश्वात में प्रमी है, और बड़ों के साथ ऐसा लिवनार करते, जेसे बड़ा दुने हो, और धर्मार्त दर्शी ब्राम्मन हमेसा उ करना चाहिए और रहता करक है कि सबकुन अब गॉंसियर सब करको से यह और आज़ा कि सबस्रह करने में हो दुने हो शुरणा हो और ये लौकी की जो समयाचार है उसको की उसमें भी बढ़ती निपुण हैं और ऐसे जंग से रहते हैं कि उनके आकार से उनके मन का भाव प्रगत ना हो सम्रता का रहां यह नहीं कि मन में क्रोध आ गया तो देखने वाले को भी मालूम पर गया कि हां क्रोध आ गया मन में काम आ गया तो मालूम पर गया कि काम आ गया का नहीं अपने मन में जो काम करने की इस्था होती थी वो उनके तकल से पैदा हम्रूम होती थी जिए होता हैं आकार गुकती उनका एक जुषेश बुड़ था और जो करना होता था वो जब घर चुकते थे सम लोगों को मालूम परता था उनके सहायत बहुत थे और उनका क्रोध और हर्थ कभी जर्प नहीं जाता माने जिसके उपर हुष होते उनको कुछ देते थे को छुष दो सेवां नकरे तो उसकी जीवतार गई और जिसके उपर क्रोध करते थे उनको Carolyn करते थे नहीं तो क्रोध व्यर्थ गया तो वो व्यर्थ का क्रोध और व्यर्थ का हर्ष नहीं करते थे और कब मनुष्य को संजम करना थे हिए और कब व्याद करना थे हिए ये वो जानते थे उनकी भक्ती प्रण्या स्थिर्थी और गुराई को पकड़ के नहीं रखते ते गृती नहीं थे आलती नहीं थे कभी प्रमाद नहीं करते थे और वो दोसों को भी समझते थे कि अपने अंदर क्या रहे तो दोस है और गूतरे में क्या रहे तो दोस है सास्त्रग नहीं थे, गृत्रग नहीं थे बड़े निपूर्ट है और सत्पुर्शों की अच्छे आदमी को जब देखते उनको पहजान लेते तो उनको अपने पास रखने की गोशिवी करते और कहां मनुष्य को दंड देना चाहिए इसको समझते और धन की आमदनी पैसी बढ़े उसका उपायर जानते ते और कहां करने में ख्यबनता नहीं करनी ते ही इस बात को भी विस्तमचते से और शास्त्र ज्ञान में बड़े ही स्रेश्ट से और नाटक कर्म में भी बड़े निकुण से अर्थ और धर्व दोनों का संध्रा करके उस्ती हैं कुए आलती नहीं से क्योंकि जिसके इस मन में आलत्य हो करने मेरा हिसाओ कॉए arts inka का बस्र नहीं करने में आखक है उसको काम काम करने में आता है वह अपना रस अपना त्वाज अलगर करने के काम करता है इसको काम कॉष्टु emailed होता है कि यह कारी गड़ी के भी सब गाम ediyorum को है काम शास्त्र पसंद्धयाँ को भी वो जानते थे और बड़े बड़े जो हाथी हैं धोड़े हैं उनके ऊपर चणना उनको कादू में रखना धनुर्विज्या का प्रयोक करना अतिरती पे इस्तिर्याम तंड्र वो घूसरों कर सकते ते प्रहार कर सकते ते देना की रूती रीती तुहती तरह समझते ते उनको जुद्ध भू किसी में कोई दोश न निकालना क्रोध को बज में रखना अभिमान न करना मद मततर से अलग रहना और किसी का अभिमान होगा न चाव मंता भूताना न जकाल बसानुगा किसी प्राणी का अप्मान नहीं करते थे रामसंद्र रगवार और यह नहीं कि जैसी बहे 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 बयार कुछ पुल तैसी कीजए लोगों की हवा देख करके उसमें बहे जाते हैं उसको बात नहीं विचार करके सब काम करते हैं इस प्रकार स्रेष्ठ मुनों के उप्त राम जो ब्रह्म से एक होना चाहता है परनात्मा से उसको पहले प्रिष्ठी से एक होकर समा करना पड़ता है उसको जल से एक होकर के संतु स्वाथ देना पड़ता है उसको अगनी से होकर के अप्रजुष्य अगनी से होकर के और वायू के समान उसका सब प्रान सरवत्र गती उस कोई हैं दूंस किस सभुद्भाद्व के इसे प्रकार को प्रसंद करते अब प्रहतपति के पार darf है चेक्स करते हैं प्रکार किtalk तो उनको मालुम था कि जब प्रजा प्रसंद होगी तब हमारे प्रसंद होंगे इसलिए प्रजा की सेवा करके वे अपने प्रसंद करते हैं उनके गुर्ण जो है वो जागबाग जागबाग जागमगाते रहते थे प्रजबी श्वयम चाहने लगी कि ये हमारे राजा बने प्रसंद है प्रसंद हो जड़ है उसमें इस्सा काउदय कैसे होगा कि घर्मात्मा लोग सहिए ते तरह कि दुऑता है हुई का और लॉकिक तरश्टी से भिटिक comfy सारी जर्फ लिदास होता है प्रजबी मे रहने वारे पंचाइं श्रोशंत कि ँच क्रुभी प्रुप्वी में रहने वाले मनुष्य तब सारी जर्टा सारी प्रजा चाहने लगी कि राम हमारे स्वामी हो बड़े-बड़े पुर्म हराज अब राजा दसरक यह देख रहे थे कि इतने गोर संपत हमारे राम है तो अब उसके मनें एक सिर्टा हुई है कि मेरे भीवित रहते भी राम राजा हो जाएं यह कैसे हो सकता है बस हमारे दुझे में बड़ी प्रचनता जिबात हुए है कि जदा नाम शुतम प्रक्ष्या मियरुशिक समह प्रियम अपने चारे बेशे को गब मैं राज्या दुशे को सिष्ट देएंगा यह समकी बृद्धी चाहता है हमारा बेशा जो है यह समकी बृद्धी चाहता है समकी भलाई चाहता है और हमसे लोग जितना प्रेम करते हैं उससे भी जादा हमारे बेशे के प्रेम करते हैं ये बड़े बड़े देवतावी इसकी मुकाबिला, इसका मुकाबिला नहीं कर सकते हैं, इसका सामना नहीं कर सकते हैं मैं देखना जाता हूँ कि हमारा ये पुत्र सारी पुर्षी का पालन पुर्षन कर रहा है तो ये सारी बातें उनके इसमन में आने लगें अब एक दिमर ऐसा निश्टे करके अपने मन में पहले उन्होंने पत्का निश्टे कर लिया उसके बाद अपने मंत्रियों को गुलाया पहले राजा को चेहे वो अपनी गुद्धी से उचित अउचित का निश्टे कर ले यह नहीं कि मंत्रियों से कोई बात कही और उन्होंने पक्ट काट दिया यह चीछ नहीं है इसमें यह उस्थ है यह उस्थ है पहले अपने मन में सोच ले सब मंत्रियों से बात करें फिर मंत्रियों से उन्होंने सलागी पहले लोग में प्रसित नहीं किया मंत्रियों के सामने पहले बात आई इसमें मंत्रियों का आदत हो लिया सब की लाई यही उनी की राम संद्र को दुराज बना दिया जाए देखा दसरतने की धर्ती में और आकास में कुछ उस्पात हो रहे है और शरीर में भी ऐसी जिर्बस्ता आ रही है बुढ़ापा प्रविश्ट हो गई है तो इस दिए पूरुन संद्रमा के समान मुख वाले राम संद्र को अब राजा बना दिया जाए इसी में अपना भी कल्यान है और प्रजा का भी कल्यान है प्रेयते का भी इसी में सबका स्रे भी है और इसी में सबका प्रेय भी है जो जो केवल मुख पुर्शार चाहते हैं ये केवल स्रे श्रे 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 जाते हैं और जिनको संद्रमें भी सुख चाहिए उनको तो स्रे और प्रे दोनों ही प्रणार चाहिए है जब ये मुक्ष चाहने वाले केवल सुनतार में धर्म का उग्देश करने लगते हैं तब ये लोग गड़बड़ा देते हैं असल भी मनुष्य को धर्म भी चाहिए अर्थ भी काम भी चाहिए ये वल मुक्ष का नाम सुन करके जाकूल हो जाते हैं सो धर्मात्मा तर्ब के मन में कुछ वरा हुई उन्होंने देश में रहने वाले नानों नगर में रहने वाले राजाओं को तुरंत आमद्ट पर शिया केलों दो राजा नहीं बुलाए गए एक केकै देश के राजा और एक राजा जनकव और सब लोगों को बुलाए लिया तो कैसे बुलाएगी इस लोगों को क्यों नहीं बुलाया पश्चात तौश्यत अफ्रियम उनसे ग्रोड़ भी तो कोई आशंका है नहीं जब लोग सुनेंगे सब बहुत प्रफन्न होंगे तो इसके बाद राजा ने सब लोगों को महां बुलाए लिया और सब लोग आये बढ़ी परफन्षद गुली सारी सभा के भीच में राजा नसरत है दंधीर मारी है दंधु भिष्वन कल्पेनो दंधीरेणा नादिना जैसे दंधु भी बज रही हो ऐसी दतरती आवाज भी और मेध ध्वनी के समान गंपीर भी और उसका उसकी प्रतिस्वनी भी होती भी तो उन्होंने रस जुक्त राज लक्षा गाजा जैसे बोलता है ऐसे बोले और बड़ा कांत शवदावली बड़ी प्यारी और बड़ा अनुपम और उनके स्वार में रात उन्होंने सब के सामने दसर अपने में लेदन गया आप सब लोगों को ये पहले से अच्छी तरह मालू है कि हमारे पूर बजोंने इस राज्य का संचालन कितने उत्तम हमें से जिया है पुतवत परिपालितां। जैसे कोई अपने बेटे की रक्षा करें, वह ते हमारे पुर्वजों ने इस राज्य की रक्षा की है। मैं इस राज्य को और भी उत्तम बनाना चाहता हूं। मैंने भी अपने पुर्वजों के समान आचरण दिया है। और जठा शक्ती मैं अनित्र रहा हूं। अर्था सावधान रहे करके मैंने पुर्जा की रक्षा की है। यह हमारा शरीप स्वेग खत्र के नीचे रहते रहते अब गुल्भा हो गया है। हजारों वर्स तक मैंने इसका राज्य की आ है। अब यह राज्य का भार धोते धोते मैं ठट गया हूं। तो मैं प्रजा के हिस के लिए अपने पुत्र को नियुक्त करके विश्राम चाहता हूं। आप सब लोग इसको अनुमती दें इसके लिए। यह ने मेरे जो बड़े कुत्र है। राम्कंद्रा कि यह स्टेवल अवस्था में ही सब कुत्रों से बड़े नहीं है। यह इंद्र के समान, चंद्रमा के समान आहलाग दाता और वीजमान है। मैं चाहता हूं कि इन्हें राजा बनाया जाये। तो ये प्रजा के सर्वधाग रूप हैं और ये द्रलोपी का भी सातन कर सकते हैं केवल प्रत्वी की तो बात ही क्या तो मैं चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी प्रत्वी का पालन का भार इनके उपर डाल करके मैं लिश्टिंट हो जाओं ये मेरी पुद्धी से बड़ा अनुरूप अर्फ है मैं इस्थिमों से जिल्मंतर ना की है आप सब राजाओं की इच्छा हो तो ये काम किया जाए और प्रजा की इच्छा हो तब ये काम किया जाए भवन्तो मेनुमनयंताम कसंबा करवाईयं दसरत में कहा कि आप लोग ये काम करने की इंतर्पी दीजिए और जदी आप लोगों को हमारा ये विजिकार ना हो तो सलाह दीजिए कि हम पूसरा क्या करें कखंबा करवाएं आप लोगों की सलाह मैं मानूगा यदि यदि मेरे मन की प्रस्पताईदी में है फिर भी यदि आप लोग सिंतन करके कोई उपाए बतानेंगे तो मैं उसको जरूर मानूँगा अन्या मध्यस्त किंता ही विमर्दा वहिक हो जया मनूशी के मन में कभी कभी राज ग्रेश के कारण कोई संकल्पुद्य होते हैं तो जब मध्यस्त कुरूश के सामने उसको रख दिया जाता है तब वो उसका ठीक ठीक निरने दे सकता है हमारे मन में तो राज ग्रेश भी रहिश नहीं है इसलिए इस बात का ठीक ठीक निरने कर देंगे क्योंकि जो तर्क बितर्क या बाद विबाद या चिंतन होता है वो राज ग्रेश रहिं पुरूश का ही सुन्द होता है अब तो साथ लोग बड़े खुशन राज इसला में जितने से स्नेह से हर्थ से परे हुए बड़ी सुन्दर द्वरी नारे लगने लग गए राम कंदर के बक्ष में और ब्राम मान और पल्र और जितने लोग से समतान गतब द्रेहां जिनकी बुद्धी पहले से ही राम में भरत में और प्रजा के रख्षन में सम्थी उन सब समतान गतब द्रेहां उन समतर्शी लोगों ने दसरत्वी से कहा कि सच मुछ राजत आप ब्रिद्ध हो गए हैं अब राम को जुग राजा बना देजिए इसलिए नहीं आगे यह बात क्याते हैं कि आप गुर्डे हो गए हैं कि या आप गुर्ड़े हो गए हैं या आसक्त हो गए हैं या आराम स्रिष्ठ हैं इसलिए बना देजिए हमारे मन ने तो एक इच्छा है महराज़तल में हम लोग चाहते हैं इच्छाम हो ही महावाहु, रगुबीरम महावलम, गजेनम हतायानसम, राभुशक्त्रा मृताननम हमारे मन ने एक अभिलाशा है कि महावाहु, महावली, रगुबीर स्थी रामसंद्र को हम लोग हादी पर चड़े हुए और उनके उपर खत्र लगा हुआ, इस रूप में उनका दर्षन करके अपने आपको प्रक्रित्र करें हमारे मन में ने इस सोभा वुशे, ये खाश करा की सोभा देखने की इच्छा है अब तो राजा को फीतर ही फीतर बहुत प्रसंदता हुए लेकिन उन लोगों के मन में क्या है इस बात को फीती समझने के लिए अनजान सरीखे बन गए अजानंग निवजित्यासू, किदम बचनम अब्रभी अजान से होकर लोगों की मन का भाव जानने के लिए बोले युश्वतु भाई, हमारे मन में एक फ्रस्ट उदए हुआ है उसरत ने कहा, मैंने कहा कि राज को जुबराज बना दिया जाए और तुम लोगोंने कहा कि हाँ हाँ ये जुबराज बना दिये जाए तो मेरे मन में एक संसर का उदे हुआ है जो संसर ये है कि मैं धर्म की अनुसार प्रगी का सासन कर रहा हूं मेरे सासन में कोई गल्टी तो नहीं है कि मेरी उस गल्टी को गूल करने के लिए आप लोग राम सानर को गुबराज के रूप के देखना चाहते हैं तो बोले नहीं महराज, आपके ये जो गुत्र हैं, इनकी अंदर तो बड़े बड़े गुण है, गुणान गुणवतों देव, देवतल्पस्य धीमतहा, ये तुम्हारे बुद्धिमान गुत्र केवल गुणवान ही नहीं है, साक्षा तो देवता है, इनकी गुण प्यारे ह मनुष्य को आपनी दृष्टी से स्वयम में प्यार नहीं होना कहिए, जिसके दूसरों को सुख मिले, इनकी गुण प्यारे हैं, आनंद गुणी वाले हैं, आप हमारे मुण से खोड़ इसी बात सुरिए, ये जिद्ध गुणों में इंदर के समान है, इनका पराक्रम सथ् मिक्ष्वात्यों की सर्वेवियों, यतिरिक्त विद्ध गुण पते, आज तक इक्ष्वात्यों में जितने राजा हुए हैं, उन समिते स्रेश्टों हैंगे, ये सत्य धारों पर आयें, सत्पुरुष हैं, धर्म रामचंद्र को पाकर संतुष्ट हो गया है, अर्थ भी र प्रिहस्पती के समान गुर्धिमान है, इंद्र के समान भी जवान है, धर्मच्य सत्यसंद्र की लवाज अनसुयू शमावान सांत्वाइता, बड़े सुलक्षा करतागिया, बिजिते इंद्रिये हैं, इतने सी जवान हैं कि अपने बड़पत को भी जाकर शोपी दोगों स मिल जाते हैं, उसे बात करते हैं, तो इनके अंदर किसी प्रकार का दोश नहीं है, शमावान है, और आश्त्रित के अपराध को सहन करते हैं, ना केवल अपराधियों के अपराध को सहन करते हैं, बल्की तोधी और दुप्ती प्राणियों को सहन करते हैं, और लक्ष्रहां, समव लक्षन प्रियम बदव हमेशा प्यारा बोलते हैं, इनका सुभाव बड़ा कोमल है और निश्टे बड़ा द्रिड़। ये परस्पर विरोधी कुण है जिसका सुभाव कोबन होता है वो जट बदल जाता है लेकिन इनका लिश्टे प्रिड है और सदा कल्यान कावी हैं ये प्रियबादी हैं संत्यबादी हैं बहुर्शुरुत ब्रद्ध ब्रामनों के उतासक हैं इनकी अतुल फीर्ती और ज़क बढ़ रही है देवता और मनुष्य और अचुरों में इनकी इत्मान सरबास्त्रमिशारत और फुल नहीं है ये विद्ध्या ब्रतस्नात हैं सांगवेग विद्ध हैं और गांधर्ग विद्ध्या में भी बड़े निकुन हैं श्री गांधर्णकी के इत्मान गाना बजान दुनिया में और कुल नहीं जानता गांधर्वेग विद्ध विद्ध्यष्टो बभू भरता घ्रयाव इनकी आजपास हमेशा कल्याण युक्त मनुष्य निवास करते हैं ये सहधूं हैं दैन्य नहीं हैं महा बुद्धी हैं और अब ब्राह्मन लोगों ने इनको ठीक रा विद्वानों ने विनई बनाया है और धर्म और अर्प में बड़े निकुन है जिस समय ये जुद्ध धूनी में जाते हैं और अब लक्षमण जीर के साथ साथ जाते हैं ये बिना गुजय प्राप्त कि ये लौटते नहीं हैं और आ करके जब बुजय करके लौटते हैं ये नहीं कि अपने बड़फपर में पूल करके घर में बन्द हो जाएं ये हाथी पर रत पर कढ़कर के सारे नगर में धूंते हैं और जैसे अपने लोगों से कुसलमंगल पुछा जाता है घर के लोगों से ऐसी पराये लोगों से भी पूछते हैं ये पुत्र, पत्नी, शिश्य, ये साब के साथ तो है पिता जैसा व्योहार करता है, वैसा व्योहार करते हैं और महात्माओं से प्रस्ट करते हैं कि तुम्हारे शिश्य, तुम्हारी जीच-जीच सेवा करते हैं कि नहीं करते हैं, तुम्हारे पुत्र पिता से पूछते हैं, तुम्हारी से वार्टी की करते हैं, इस प्रकार राम चंद्र जो हैं, वो किसी को दुखी देख लेते हैं, तो स्वयम उसको पास पहुंच जाते हैं. जब किसी को कोई दुख होता है, तो भनवार्ट जाम संद्र उसके भी जादा दुखी हो जाते हैं, यहाई हाई, मेरे जिन्ता रहते और यहाज मी दुखी क्यों हो गया, अपनी जिन्मेवारी समझते हैं, कि हमारी गल्फी से यह दुखी हुआ है, यह नहीं कि दुख का जिम उसके उपर डालने, कि इसने यह गल्फी की इसलिए दुख हुआ, एक और तो बिचारे को दुख हुआ, और दूसरे गल्फी की जिन्मेवारी भी उसके उपर डाल दी जाए, राम संद्र रहसा नहीं करते, कहते नहीं नहीं इसका तो कोई दोस्ट नहीं है, दोस्ट तो य नेरा है कि इसको दुख हुआ है, और किसी के घर में कोई शुख होए, तो जैसे पुत्र के घर में तो ठाने पर पुता संकुष्ट होता है, ऐसे राम कर्म संकुष्ट होते हैं, सत्यबादी महेश्वास, बृद्देवी जिते इंद्रिया, बृद्द पुरुषों की सेव करते हैं, और उनिकी इंद्रियां उनके बत में हैं, सिमित पूर्बा भिभाशितो, धर्मम सरवात्मना शृताहा, मुश्करा कर सबसे पहले गोलते हैं, और धर्म को कभी नहीं सोटे, अपना संकुष्ट उन्हें जिवार, उन्होंने धर्म की सिवा में लगाए दिया है, जैसे मनुश्यों का चल्यान होए, वो ऐसा करते हैं, ना भिग्रिष्जिया कथारुची ही, तो किसी से बात करने समय हमारा इसका मतभेद हो जाए, ये कोसित करते हैं, ना भिग्रिष्जिया कथारुची ही, वो हमेशा ये चाहते हैं, कि हमारा इसका मत मिले, ना भिग्रि कि असको एक महात्मा ने एक बार बताया था कि असल में हम लोगों का जीतना मिलता है आज कल जब आपस में बातकीष करते हैं तो ऐसे करते हैं या इक यह बात सांक नहीं मानता है नहीं नहीं मानता है । बेनान को भी मानता है उन्स तरह की बात की यह बाद सांक को भी मानने है और सांख नियाए कि ये बात बेलाग को भी मानने है उन्हें किरिवल मतभेद ही तो नहीं है ना मेल, मिलाब भी, मत taşिक भी तो बहुत है ना तो उनसे ये मत्भेद है इसकी चर्चा करने से मन बिलड़ता है और विरोधी पार्फियों में विरोधी पार्फियों की चर्चा करने हो तो उसमें भी देखो प्रजा की भलाई सब चाहते हैं राश्रिकी उन्नती सब चाहते हैं आर्थिक उन्नती सब चाहते हैं इसनो विग्रुट उत्षै है किसी के साथ विग्रह नहीं बनाना सस्का बात जीतें मैं भी जूट मूटton का भी बिग्रह नहीं बनाना सा है और जिशी पदार्श का जिवन ुक प्रशन में नहीं करना हो अभाउं हैं और कैटी रतनारी आँखें हैं ये बड़े लुका अधराम हैं राम नाराएंड प्रजा पालंड के रहस्य को जानते हैं और कभी राज ग्रेश से अपना पराया जो अपने अनुकूल होए का उसी ग्रती चीज भी अच्छी लगती है और जो अपने प्रतिकूल होए उसी अच्छी चीज भी बुरी लगती है ये क्यों होता है कि ये राज ग्रेश होने के कारण होता है राम चंद्र के मन में राज ग्रेश विल्कुल नहीं है वो स्थारी त्रलोपी का अकेले उनको भूब कर सकते हैं उनका क्रोध और प्रसाद निदर्थक नहीं होता ह बढ़ी को मारते हैं और जो अबढ़ी है उसके ऊपर कभी स्क्रोध नहीं करते हैं जीसके ऊपर प्रसंद होते हैं उसको बहुत कुछ देते हैं राम लोग पाल के समास तो सारी प्रिखवी अब इनको अपने पती के रूप में चाहती है ये तुम्हारे जो पुत्र है राम कंद्रा सारे आप जियंतर धीबरी जो अपने पच्छ के हैं और बाह जमाने जो दूसरे पच्छ के लोग हैं और जो आंतरिक हैं और जो अंतरंग हैं और जो बहरंग हैं जो जहात के हैं और जो स्त्री हैं, बिद्द हैं, तरुनी हैं, वे सब साइनकाल मनाती हैं भगवाद से, दिहे भगवाद हम अपनी आज़ से राम को राजा के रूप में देखें तो आप प्रिपा करके इंदी वरश्याम श्री राम संग्र को जुबराज के पजपर अभुशिक्त कर दीजिए इस तरह से महराज हाथ जोड़ जोड़ करके उस तभा में जो प्रजा है वो दसरत से प्रार्थना करने लगी राजाने का अच्छी बात है मैं बहुत प्रसंद हूँ क्यों कि मेरे फुत्र को तुम लोग जुम्राज बनाना चाहते हो अन्यत्र जैम अन्विछे फुत्रा दिछे प्राजय दूसरे को जीतना होता है लेकिन बेटे से तो जब बाप हार जाता है कि गुणों में हमारा बेटा सबसे स्रेश्ट है गिद्या में गुद्धी में गुण में तो अपने बेटे की उन्नती देख करके बाप को बड़ी खुशी होती है अब तो उन्होंने समका स्वागत सबकार किया और बास्ति समके सामने उन्होंने कहा कि देखो ये चैसर का तो महीना है और इसमें बन सब बड़े स्पूल से खिले हुए हैं हम समझते हैं कि ये जो बसंतरितु है कि ये राम के जुबराज बनाने के लिए ब गिया है उन्हों कि तब अलगों को आशीरबाद दिये और आदेश दिया कि कि कितना सोना चाहिए कितने हीरे चाहिए कैसे कैसे बस्त्र चाहिए मदू चाहिए घी चाहिए और राज्या विशेख के लिए चाम और व्यजन ये सब ध्वाज छत्रा ये सब जितनी सामच्री चाहिए समका उन्होंने आदेश दे लिया और कहदिया मंतरियों से कि ब्रामणों को आमंतरित करो राजाओं को आमंतरित करो साथ सामग्री जो है वो इकठी करो किसी भी चीज की कमी ना रहे और सेना तयार हो जाए और सब की रक्षाती द्यवस्था कर दी जाए ये इस तरह से आदे शुरिया बसिष्ट जी ने उसके बाद राजाने सुमंत्र को बुलाया और बोले कि तुम जा करके रामचंदर को तुरंट यहां बुला करके लेओ तो तकाष तु कहका जैसी आगिया माराज ऐसा कहें करके सुमंत्र राम संद्र के पास गए अब वो तो चले गए बुलाने के लिए और इधर राजा दसरत के पास जितने राजा है प्राच्च ये फूर्ब देश के राजा उदीच ये उत्तर देश के राजा प्रतीच ये पस्चिव देश के राजा और मलेच्छ देश के राजा और मलेच्छों के जो आचार जहें मलेच्छा चार जाष्ट देशान ने बनशैलांतवास इनहा राजकाजी में ये नहीं देखना चाहिए कि इनकी जाती ये है कि ये पराय देश के हैं कि ये मलेच्छ हैं राजकाच बिल्कुल सीख धन से कलाना चाहिए, यहां तक की जो बन बासी है वे बुलाएगे, जो शैल बासी है, बन शैल अंतवाद इनहां, मलेच्छा चारज आश्यो, अपने इमन में किसी प्रकार्ची का छोटापन नहीं रखना चाहिए, मलेच्छा चार्ज भी बुलाएगे, बड़े-बड़े मौल भी लोग जैसे बुलाएगे, पादरी लोग बुलाएगे, जे जानने अब उस समय तो मौल भी पादरी जैकी नहीं, जो उस समय की व्यवत्फा में मलेच्छ होंगे, आटो सब बुलाएगे, बन बासी, तईल बा प्रिया दर्शनम चंद्रकांताननम मैंने इस दिए हमारे मामा थे पंडित दर्धर शांस्तर उनका नाम था मामा लंगते थे जगे मामा नहीं है वह कासी कीशुवय जाले में प्रोफेसर तरह संस्तरुस चायो सिपे तो गाते थह ल dens कि वो भीणा लेकर बल्बी बीजारीयों को पढ़ाना होता जब अपने घर में तो पहले भीना लेकरके बाल्षी की राहमा एड़ के न करते जा नंका नाम पर फिर अंगे मामा उन्द रामम तो महराज रूप उदारता उनकी ऐसी कि सब की नजर खीच ले सर्द लोग महराज राम चंदर को आते समय बड़े फ्रेम से देखें सुमंतर जी ले आए राम चंदर को और उनको हाथ ले करके हो रख से उतारा अब वो फिता के समास के पास गए और वहां जाकर अपना नाम बताया मैं आपका पुत्र राम हूँ और ऐसा कह करके उनके चरणों की बंदना की और जट दसरती ने उनके दोनों हाथ पकड़ लिये और पकड़ करके अपने हुदे से उनको लगा लिया और राम के लिए उचा आसन दियावन होने राम चंदर स्वेम बैठ गये अब सब लोग राम चंदर को उस आसन पर बैठे देख करके बहुत प्रफन होए तो राजा दसरत ने राम चंदर से कहा कि तुम मेरी बड़ी पत्नी कौसल्या से सैदा हुए हो और वो मेरे सद्रिश है और उसके भी तुम सद्रिश पुत्रवत्पन हुए हो गुणों में स यह सारी की सारी जो प्रजा है उसको तुमने अपने गुणों के रंग में रंग दिया है अपने गुणों के रंग में तुमने प्रजा को रंग दिया है इसलिए पुष लक्षत्र में जब पुष पर चंद्रमा आते हैं तो तुम जुबराज बन जाओ और प्रसारी की सारी प्रजा ऐसी चाही चाहती है तो मेरे मन में तुम्हारे प्रती बहुत प्रीती है और सारी प्रजा तुमसे प्रीती करती है जिसके अंदर गुण होते हैं उसके उपर प्रजा जो है वो प्रसंद होते है इस तरह से राम चंद्र को भी उन्होंने उंपदेश किया और फिर उन्होंने तरह सरह के दान करने का आदेश किया सोना देओ, गाय देओ, रत्न देओ और जा करके आज रात बहर तुम कैसे रहो वो सब उनको बताया जब राजा लोग चले गए और दसरक जी ने ध्यान दिया कि कलही पुष्यनक्षत्र है उन्होंने का कलही पुष्यनक्षत्र है चैत्र का महिना पुष्यनक्षत्र तो दसरत राजा अपने महल में प्रविष्ट हुए और महल में जाने के बाद फिर उन्होंने कहा कि राम चंद्र को बुला करके यहां ले आओ पहले तो सभा में बुलाया था और बाद में उनको महल में बुलाया अब राम चंद्र भाद फिर से वहां आए राम ने आ करके प्रणाम किया और बुले मनाज मेरा क्या काम है तो श्री दसरत जी ने कहा कि राम मैं अब बुठा हो गया हूँ मेरी आयू बड़े लबी हो गई है मैंने बड़े बड़े भोगे हैं और बड़े बड़े जग किये हैं और तुम्हारे जैसा मेरे बीटा हुआ है अब मुझे और क्या चाहिए दान किया, जग किया, अधेन किया और जो कुछ हम को सुख चाहिए थे तो सब भोग लिया अब मेरा कुछ करतम यह नहीं है इसलिए मैं तुम से जो कहना हूँ उसका तुम ध्याद करना आज सारी की सराव, सारी प्रजा तुम्हें अपना राजा बनाना चाहती है इसलिए मैं तुमको जुगराज बना रहा हूँ लेकिन इसके साथ साथ एक पास है कि मुझे रात में सपने में बड़े बड़े अशुख पलान सर दिखाई पड़ते हैं उन्होंने बरन किया बिजली गिरती है हमारे स्वप्ण में और आग ग्रह नक्षत्र जो है वो आपत में लड़ रहे हैं इससे मालुम होता है कि इसमें कुछ अनिष्ट भी होगा इसमें ये जो असकुन हो रहा है इसका अफ़ाल ये है कि या तो राजा मर जाए या तो उसके उपर बहुत बड़ी दिपत्ती आवे इसलिए राम चंद्रा देर नहीं करना जब तक ये हमारा सुप्ष मुषरीर सुप्षरीर को छोड़ कर नहीं चला जाता तभी तक तुम अपने को जुबराज के पर बैठा दो तो आज चंद्रमा पुष्य नक्षत्र पर के पहले उनर्बसू नक्षत्र पर आ जए हैं और कल पुष्य नक्षत्र पर आमेंगे तो पुष्य नक्षत्र में ही तुम्हारा अभिशेक हो जाना जहिए ऐसा मेरा मन कहता है तो मैं कल ही तुम्हारा विशेक करूँगा तो आज तुम नियतातमा होकर अपनी पत्नी के साथ कुछ सज्ज्या पर रह्मचर जिते और कुछ सज्ज्या पर एक साथ रहना और तुम्हारे जो मित्र हैं वो तुम्हारी रख्षा करें और सावधान रहें बिल्कुल क्योंकि इस तरह के जो काम होते हैं उसमें विघ्ण भी बहुत आते हैं श्रयान से बहुत विघ्णाने अच्छे काम में बड़े बड़े विघ्णाते हैं इसके बाद दसरती ने राम चंद्र से एक बात कही है उस पर लोग बहुत ध्यानते रहें दसरत जी ने कहा कि विप्रोशितस्च भरतो जावदेव पुरादितहा सावदेवा भिशेकसे प्राप्तकालो मतो ममा जब तक धरत जी अजुद्ध्यान नगरी से बाहर है उसरे देश में गए हैं तब ही तक तुम्हारा राज्या विशेक हो जाना चाहिए यही समय समसे बढ़िया है ऐसी मेरी राय है मैं मानता हूँ दसरत जी ने कहा कामम खलू सताम बृते बृता ते भरत अक्सिता मैं मानता हूँ कि भरत सत्कुरूशों के अनुसार चलते हैं और तुम्हारे साथ भाई पने का दर्वा करते हैं और अपने बड़े भाई को मानते हैं धर्मात्मा हैं सहरते हैं और जितेंद्रिय हैं किन्तु चित्तम मनुष्यानाम अनित्यम इदिने मती ही किन्तु मनुष्य का चित्त जो है वो अनित्य होता है ऐसी मेरी राय है दिन भर में सुलह बात नहराज मन में आवे और जाए मन का तो कुछ ठिकाना ही नहीं है तो इसी दिये संपुरुष लोग निश्टे के अनुसार काम करते हैं मन में जो काम आ जाए मन आ जा जाए तो वही नहीं करते हैं जो महापुरुष है धर्म प्रेमी वे लोग पहले जब कर लेते हैं तब अपने चित्त से संतुष्ट होते हैं उनका चित्त काम करने से पहले खुछ नहीं हो जाता काम करने के बाद खुछ होता है तो राम चंदर ने सुन लिया और इसके बाद दसरफ जी ने उनको जाने की आग्या दे दी वो अपने घार चले गए और वहाँ जासे तुरंत माता कौसल्या के पास गए वो तो रिस्टनी बस्त धारण करके और मौन हो करके देवता के मंदिर में देवता के मंदिर में पुझा कर रहे थी सुमित्रा वहाँ पहले आ गई थी सीता जी पहले लाए गई थी और राम के अभिशेक का समय है उस समय तो कौसल्या जी ध्यान में भगवान के मग्न हो रही है सुमित्रा जी उनकी सेवा कर रही है तो राम चंद्रा आए राम चंद्रा ने कहा कि माता हमारे पिता ने प्रजा पालन के खर्म में हमको जूक्त किया है और कल सबेरे मेरा अभिशेक होगे होगा तो आज तीता के साथ मुझे उतवास करना है और उन्हीं के साथ कुसासन पर सेंद करना है हमको बसिष्टि ने भी ऐसा कहा है और पिता जी ने भी ऐसा कहा है तो माता जी मैं आपके पास इसलिए आया हूँ कि कल होने वाले अभिशेक के लिए जो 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 जोग यहोए सो सब मंगल आज आप कर लो और तीता को भी सिखा दो कि वो भी मंगल करें को सल्या की मन में तो ये बात पहले से ही थी कि राम राजा बने उनकी आँखों में आशु आ गए और बोले बेजा राम तुम्हारी आयू लंबी हो हतास्ते बरिपंग फिनहा तुम्हारे दुश्मनों का नाश्वा तुम्हारे दुश्मन बारे गए और हमको और सुमित्रा को तुम ग्यादी इनमे कौम्तृया जुप्ता सुमित्रा आश्च्य लंदया मेरे और सुमित्रा के जो सगे संबंदी हैं उनको तुम आनन्द करो तुम बड़े उत्तम नक्षत्र में पैदा हुए हो कि तुमने अपने गुणों से अपने पिता को प्रसंद कर लिया अमोगं बतमे खांतम कुरुशे पुस्करे खांए जेयमिच्वागु राज्यस्त्री उत्रत्वाम संसरई श्यते भगवाल के प्रफी पुरुश नारायन के संबंध में मैंने ब्रत उपवास आजी के द्वारा बहुत बड़ी पुजा जी है कि आज तुम है ये राज जी मिल रहा है तो इस तरह माता से बात दीज़ करके लक्षमन से बोले राम चंद्रा की लक्षमन जी अब तुम मेरे साथ हो इस पुर्फी का सासन करो तुम मेरे दूसरे अंतरात्मा हो ये लक्षमी मेरे पास नहीं तुम्हारे पास आई है तुम मेरे अंतरात्मा हो जुदियम में तरात्मानम क्वामियम श्री रुपस्पिता ये लक्षमी तुम्हारी सेवा करने के लिए आई है भरत सत्रुपन तो अजूत्या में है नहीं और राम लक्षमाट एक आंस में ऐसी बात करने हैं तो तुम भोग भोगो और जो जो तुम्हें चाहिए सो ले ले ओ इसके बाद लक्षमाट से कहके और सीता से भी कहके राम संद्र राज बहल में चले गए अब इसर वसिष्ट जी को राजा ने बुलाया और बोले कि देखो राम संद्र को धर्म करते करना है अभुशेख के ल शास्त्र के अनुसार कान करना परता है क्योंकि जो धर्म का फ्ल है वो पृत्यक्ष अनुमार आदी प्रमार्ण से देखने में आता नहीं शास्त्र में ही लिखा आई कि ये धर्म करने ने यह फ्ल पराप्ट होता है तो सास्त्रोक्त फल की प्राप्ती के लिए जो सास्त्रोक्त धर्म किया जाता है वो जदी सास्त्रोक तरीती से नहीं हो गए तो वो फलप्रद नहीं होता मन माने धर्म के धर्म नहीं किया जाता है सास्त्रोक्त धर्म के ही धर्म किया जाता है शास्त्रोक्त फाल शास्त्रोक करीती से मिलेगा इसलिए धर्म भी शास्त्रोक्त होना चाहिए और शास्त्रोक्त धर्म जो है वो शास्त्रोक्त विधी से ही संपन्न होता है इसलिए शास्त्रोक्त विधी करने चाहिए तो तुम जा करके बसिष्ट जी श्रीयस और राज्य की प्राफ्टी के लिए सीता सहित राम संद्र से उकवाद कराओ आप सो बसिष्ट जी उनकी आजिया सुन करके राम के महल में गए उनसे उकवाद करने के लिए जो राम भवन में बसिष्ट जी का रख पहुंचा बिना रोख रोख किसी प्रकार की रोख रोख बसिष्ट जी के रख के लिए नहीं भी तो जھट राम चंद्र भगवान आगए और उनोंने बसिष्ट जी को से संभषाशन किया उनको परसंद किया और ऊज़ हाथ पकड़ करके उनको ले गए अब पुरोहिन बसिष्ट जी बोले कि राम तुम्हारे पिता तुम्हारे उपर प्रसंद है और कल प्रातक काल तुम्हारा जवबराजिया विशेक करने वाले है सो तुम उपवास करो आज और अब ब्रत धारण करो फिर उन्होंने मंत्र का उच्चारण करके राम और सीता दोनों को ब्रत उपवास में दिख्षित किया और उसके बाद चले आए और राम चंद्र अपने महल में बैठ करके मरा चारों और आनंद जहां देखो वहां आनंद सारी अजोध्या जो है वो सजाई जाने लगी चराम चंद्र का महल भी राजा दसरत के महल के समा नहीं था तो बसिष्ठ जी जब वहां से निकले तो क्या देखते हैं जिब ब्रंद ब्रंद ही रजोध्याया अम राज मारगा स्पनंतता वहू रभी संबाधा कुतू अलजरीर बृता मारग में जै हो जै हो के नारे लग रहे हैं और जुन्ड हो जुन्ड हो जुन्ड के जुन्ड जो लोग हैं कब वो राज मारग पर खड़े हैं चार और और ऐसी भीड हो गई है कि बसिष्ठ जी वहां से निकल नहीं सकते जन ब्रिंदोर मिसंधर शोहर सत्वनवत अस्तथा कुभ आवाजु गई और कुभ चार और कुभ आनंद से अजोध्या जी तो बनमालिनी हो गई है और उसमें बड़े-बड़े धंडे और पताके सब लगाए हुए हैं और बड़े-बड़े महल सजाए हुए हैं चारों तरफ बड़ा आनंद मंदहा है इस प्रकार बसिष्ठ जी तो वहां से राम महल से चले आए और राम चंद्र ने अपनी विशालाक्षी पत्नी सीता के साथ नारायन मुपागमत नारायन की शरंग्रहन की प्रग्रिज शिर्षा पात्रीम हमिशो विधिवत्तना उन्होंने महान देवता के लिए भों किया राम चंद्र ने नारायन देव का ध्यान किया सहत्त नारायनम उपागमत ध्यायन नारायनम देवं स्वास्तीर ने कुस संसरे मौन हो गए मन को अपने बस में किया और उस दिन भगवान के मंदिर में उन्होंने शैन किया श्रीमत्यायतने विश्लोहो तिश्ये दरवरात्म जहा उस दिन मंदिर में शैन किया और जब थोड़ी सी रात एक पहर रात बाकी रह गई थी तब उन्होंने हर को महल को अच्छी तरह सजवाया सूत मंत्द बावमगद बंदी जो हैं ये उत्तम बात चीज़ कर रहे और सब लोग जो हैं वो संध्यावंदन के लिए तैयार हैं जो ध्याम हैं संध्यावंदन सब लोग करते थे हो और सब लोग प्रणाम और स्कुति करते थे मदुसूदन की कुष्टाव प्रणतश्ट जईव तिरसा मदुसूदन स्री रामचंद्र भगवान प्रणत हो करके और सिर सिर से जुका करके बदसुदन भगवाज को प्रनाम करते थे और रेश्मी बस्तधारन के वे थे ब्राहमन लोग कोणिया हवाजन कर रहे थे पोणियाम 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 अजोध्या जो है वो बाजे गाजे से भर रही थे अब अजोद्याबात में को रेके शनी को मालूप पड़ गया कि प्रातक काल नाम का राज्या विशेख होगा तो सद लोग दुरी को ऐसा सजाने लगे चतुसपत जितने चौरा है थे जितनी रत रत चलने के जो मार्ग थे मनुश्यों के चलने के जो मार्ग थे और जो बाजार थे नाना पड़ने सबर्दवा और जहां ब्यापारी लोगों की धुकाने लगा कर दी थी और जहां ग्रहष्टों के उग्रहष्टों के कुटूंबियों के रहने के लिए जो मार्ग थे सभा में जो सभाश ठल थे सब और जो जगे जगे बगीचे लगाए हुए थे सब जगे धंडे लगा दिये गए और सब के आनंद से महराज बस आपस में लोग राम के अभिशेक की कथा करें सारा मार्ग सारा नगर अलंकार ते भरा हुआ है लोग इकठे हो कर पर के कहें और यात्वा जो ब्रद्ध्धमात मानम राम राज्येविशेक्षेत ते बड़े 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 राजा तो यसे होते है महरा की घुड्ड़े हो जाए लेकिन अपने हाठ से राज्या धिकार दूसरे को नहीं देते हैं ये तो महात्मा है राजात असरत जो अपने को ब्रिद्ध देख करके राम को जुगराज बना रहा है बड़ी कृपा की इतने हमारे उपर कि अब राम चंद्र हमारी रक्षा करेंगे राम चंद्र के मन में उद्धत पना बिलकुल नहीं है अखन मुद्धत बना विद्वान धर्मात मा ब्रास्ट्रि बत्तला विद्वान है धर्मात मा है भाई से बहुत प्रेम करते हैं और अपने भाईयों से जैसा प्रेम करते हैं वो ऐसे ही हमसे भी प्रेम करते हैं यथा चौब रास्रसुस्निक्दाः तथास मास्वपिरागवा राजा दसरत की आयू लंबी होए कि इनकी कृपासे हम रान को आज राजा के रुप में देखेंगे अब तो महाच ये बात फैल गई नाना दिसा विदिसा से घोड़े पर हाथी पर रत पर बैश करके दिहाद के लोग दूसरे नगरों के लोग आने लगे और सारी अजुद्या पुरी लोगों से भार गई और वहां तो गुला हल मत गया इस तरह अजुद्या नगरी पूरी तरह से तैयार हो गई भगवाल के राम राज्जी के अभिशेक के लिए अब उधर देवता लोगों ने एक दूसरी रचना रच दी कब वो क्या रचना रची उनके मन में ये था कि राम अजुद्या के राजा हो करके यहां अभी रहें पहले रावन का बद करें इसलिए देवताओं ने मन्थरा के मन में एक प्रकार का आवेश उत्पन्न कर दिया ये मन्थरा जो है उसने भगवान राम के राज्ज में विजन डाला ये जड़्म से ही दासी थी माने दासी बंस में ही ये पैदा हुई थी और कैके के साथ ये माई के से आई थी और वो जो है वही मन्थरा महल के पूचे हिस्ते उपर चड़ गई और वहां से उसमे पुरी को देखा कि आज तो पुरी में कैसी सजावट हुई है कोई माराज हाथ में माला और मोदक लेकर जा रहा है और कोई बाजे बजा रहा है और कहीं कुरी का श्रिंगार हो रहा है कहीं जै जै की ज्वनी हो रही है अजोध्या को इस तरह सजी सजाई देख करके मन्थरा को बड़ा बिश्म हुआ वो छज्जे पर चड़के देख रही थी देखा कि सारे के सारे के सारे नगर के लोग बड़े खुश हैं तो उसमें धाई से पुशा कि धात्रीम पप्रच अभी दूरे स्किताम दृष्टवा धात्रीम पप्रच मन्थरा मन्थरा ने पुशा क्यों जी आज ये क्या बात है नगर में ये राम माता कौशल्या के दर्वाजे पर लेने वाले लोग बहुत आते हैं और वे समको धन बाट रही हैं तो ये बात क्या है इतना बड़ा आनन्द आज क्या हो गया हमको भी तो बताओ तो आनन्द के कारण धाई का तो दिल फटा जा रहा था उससे बूला नहीं जाए उसने बताया कि राम कुश तरह से जुगराज बनाया जा रहा है अब तो गुचा बिकुचा जो है वो तो जट सुनते ही चिड़ गई बिचारी जलमरी और प्रोज से जलती हुई वो पहु आ करके मंत्रा ने ऐसी बाणी में कैकेई को डाटा जैसे कोई बड़ा बुढ़ा डाटता हो है उत्तिष्ठ मूढे किम देशे भयम स्वाम अभिबर्सते उपपलोतम अगवे नौकिमात मानम नमुद्यते अरी मूर्खे उठ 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 तेरे उपर बड़ा भारी भाय आ ग गए हैं और तुमको दुख देने के लिए आए हैं तो देखो भरत को तो इन्हों ने अब बड़ा अलिष्ट तेरा होने वाला है देखने में तेरी सकल सूरत बहुत अच्छी है और राजा तुमसे प्रेम करते हैं इसलिए सवभाग का घमंड करती हो अब तुम्हारे सवभाग के बह जाने का समया गया है नदी में बह जाएगा अब तो कई केरी ने सुना इस गुबड़ी पाप दर्शिनी है लोगों के गुण में दोस्त देखने वाली तो कई केई ने कहा कि मंत्रा आज बात क्या हो गई तू इतनी नाराज क्यों है कैई केई ने कहा मीठे मीठे शम्द में कहा अब तो मंत्रा बड़े बड़ा क्रोंद में भर करके फिर बोली और जिससे कैकेई का मन बिगड जाए और उनके सुखी मन में दुखा जाए बोले देवी जी आपके उपर तुम्हारे आपका बिनाश करने के लिए कोई बड़ा भारी जोग आ गया है राजा दसरत राम का राज्या भिशेग कर रहे हैं मैं तो फ्षय और दुख में दूप ग राजा की महरानी रही हो और तुमको हो ये बात अभी तक मालूग नहीं पड़ी कि राजा लोगों का जो धर्म कर्म है वो कितना उग्र होता है वो बड़े भेंकर आचरन करने वाले होते हैं ये तुम्हारे जो पती देव हैं ये नाम मुह पर जीश पर तो जब देखो जीतर से बड़े सक हैं और प्रियभाशी को हैं परतु दिल इनका दारुन है इसी से तुम इनके साथ जुड़ गई हो ये जूठी तुम्हारे पास आ करके जूठी जूठी बातें करते हैं आज तो सारा मंगल, सारा कुतल, सारा प्रयोजल कौशल्या को ही पूरा करने वाल जी वो भरत को तो उन्होंने भेड़ दिया उनके ननिहाल में, उनके मामा के घर में, अब इस समय कोई दूसरा है नहीं, तो राम को राजा बना रहे हैं, इन्होंने देखो, तुमको बिलकुल भूखा दिया है, जैसे कोई सांप या संत्रू करें, ऐसा काम दसरत ने तुम तुम तो चांदनी के समान शुद्ध हो, तुम्हारा हरदय बड़ा सुद्ध है, तुम तो किसी की बात को समझती नहीं हो, अब तो लेटे से उठके बैठ गए कहके जी और उनका मुख कुछी से भार गया, आनंद से भार गया जैसे पुर्णिमा की चांदनी हो, और कहके आश्चन से भरके एक आभूशन कही कही ने उतारा अपने शरील पर से और कुपजा को दे दिया, और फिर बोनी की मंत्रा, तुमने तो मेरे लिए बड़ी प्रिय खबर, बड़ा प्रिय संबाद ला करके दिया है, और मैं तुम को क्या दूँ, कैके ही ने कहा कि हमको तो राम और भरत में कोई अंतर, कोई भिशेश, कोई फरक नहीं बारूप पड़ता, इस लिए मंत्रा में तुम्हारे उपर बहुत संतुष्ट हूँ, की राजा राम को राज्ज दे रहे हैं, इससे बढ़कर तेरे लिए कोई प्रिय बस्तू हो रही सकती, और जो कुछ तुम मांगो, वो मैं तुमको देती हूँ, मंत्रा ने केड़ी नजर से कह कही की और देखा, और वो दिया हुआ जो आभूशन था, उसको फैंक दिया, और फ्रोध में भरकर बोली, कि तुम्हारा ये जो हर्ष है देवी जी, ये बिलकुल अनुचित है क्योंकि तुम मुर्ख हो, तुम देखती नहीं हो कि तुम सोप के समुदर में डूब रही हो, मुझे तो तुम्हारी अकल पर, बुद्धी पर हसी आती है, तुम तो दुर्मती हो, तुम्हारी समझ बिलकुल फुल्टी है, सौथ के बेटे की इतनी बुर्जी देख करके त अब तो असल में राम को अगर राज मिलने में कोई बाधा थी, तो केवल भारत की ही बाधा थी, राम चंद्र ने भी एक स्टाट पर ऐसा कहा है, कि हमारे पिताजी ने, हमारे पिताजी ने गयकेई के विबाही इस चर्थ पर दिया था, यह हमने बच्पन में सुना है, कि राजा अश्वपती से, उन्होंने कहके देश के राजा से ये प्रतिग्यां करके कि जो कई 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 का बेटा होगा, उसको हम राजा बनावेंगे, तो देवी जी तुमको तो कुछ ध्यान नहीं है, अगर राम को राजा होने में कोई बाधा थी, तो भरत की बाधा थी, तो भरत को तो उन्होंने भेज दिया और आप दे रहे हैं, राज लक्षमन तो राम के साथी हैं, और सत्रुगन भरत के साथ चले गए हैं, इसलिए इसमें हानी जदी किसी की हो रही है, तो भरत के हिस्ते की ही हानी हो रही है, मैं तो जर से बिलकुल ब्याकुल हो रही हूँ, ति अब क्या होगा तुम को मालूम हे जब राम राजां हो जाएंगे तो कौसल्या महारानी की तरह रहेंगी और कहए ही जी तुम धासी की तरह रहोगी और तुम्हारा पुत्र जो है भरत, वो भी एक नौकर की तरह रहेगा और तुम्हारी पुत्रे पुत्र बढ़ूएं और तुम्हारी पीडी दरपीडी भरत की पीडी दरपीडी जो उनके बेटा होगा नाती होगा पोता होगा वो सब के सब गुलाम बंस में चले जाएंगे और भरत को हजारों बरत के बाद भी राम का राजिय नहीं बिल सकता तो इस तरह से उसने कहा अब कई कई राम को गुरों की प्रसुन सा करने लगी मंत्रा रामचंद्ध धर्मक्ग हैं और गुरू ने उनको मनमानी शिख्षा उन्होंने प्राप्ट नहीं कही है गुरु जनों से दिक्षा प्राप्त हुई है बड़े कृतक गयां सच्चे पवित रात्मा है और राजा के बड़े पुत्र भी है इसलिए राजा होने के जोग हुआ ही है और वो अपने भाईयों को और सेवकों को छीक जैसे एक पिता अपने पुत्र का पालन करे वो ऐसे पालन करते हैं उपजा तो दुखी क्यों हो रही है और थोड़े दिनों तक राम राजा रह लेंगे तो उसके बाद फिर वो भरत को राजा बना देंगे वो तो भरत में और अपने में कोई फरक मानते नहीं है ये तो कोई राजी तो एक व्यक्ति का है नहीं तो उसी का काम आया पहले राम राजा हो लेंगे फिर भरत राजा हो लेंगे ऐसे कल्यान का काउसर प्राप्त होने पर राम हमिसा के लिए राजा थोड़ी रहेंगे वो तो भरत पो राजा जरूर बनावेंगे तो इसलिए भविश्यती चकलने आने हमारे बंसका तो आगे के लिए मंगल हो रहा है तू क्यों परितफ्ट हो रही है जैसे भरत मेरे मानने है मंसरा तू को क्या नहीं वालू है कि कवसलिया की जिसरी सेवा करते है राम उस से ज़्यादा सेवा मेरी करते है यदि राम का राज्य होता रहे तो भरत का भी राज्य होता है क्योंकि भरत और राम तो दोनो एक ही है राम जैसा आपने को मानते है वो इस अम्हरत को मानते हैं अब तो मंत्रा और दुखी हो गई और लंबी सांस चलने लगी और बोली कि तुम अनर्फ दर्तनी हो मूर्ख हो और सोक को तुम सुख समझ रही हो अच्छा ये बताओ कि राम चंदर का जो बेटा होगा वो राजा होगा की नहीं होगा जब राम राजा होंगे तो राम सुख का बेटा भी राजा होगा क्या अच्छा तुम कहते हो कि फिर भरत राजा हो जाएंगे राम के बाद तो क्या एक राजा के कई बेटे होते हैं तो सब के सब राजा होते हैं मुर्कता की बात क्यों करती हो राजा और सब तो उसके सेवक होते हैं राजा तो बिलकूर के कई होता है इसलिए जहां राम के हाथ में राज गया तुम्हारी सौथ की उननती हो जाएगी और जैसे हम लोग दासी की tutto रहती है वैसी तुम को दासी कि तरह रहना पड़ेगा और तुम्हारे भरत को भी दास की तरह रहना पड़ेगा सत्रुबर की भी वही दशा होगी तो नारायन अब हम लोगों को चाहिए इस बात को बचावें इस बात को बतीत लिए लक्षमन का तो कुछ बिगड़ेगा नहीं लेकिन भरत का अनिष्ट जरूर होगा तस्मान लक्षमने रामः पापम इंचित परिश्पी रामस्तु भरते पापम उर्जाज इतीन संसेहा राम भरत को जरूर लुक्तान सहुचावेंगे इसलिए हम ये चाहते हैं कि तुम खबर भेज दो अपने माईके में कि वही से भरती बन में चले जाएं अजुध्या आने की आवश्यक्ता नहीं है जदी अजुध्या में होएंगे तो उनको बहुत धानी पहुचेगी और तुम्हारे जाती बंधों की भी स्कल्क का कल्याण इसी में है जो तुम्हारे साथ में तुम्हारे से भकेंदास दाती दातन में هو मराजा अपनी आश् outfit तकी पैसे देखेंगे तो सब के सब जंगल में चलें अब यहाँ जुध्या में रहने की आवश्यक्ता नहीं है राज माता तुम्हारी सौथ राम माता तुम्हारी सौथ कौसल्या जब राजा की मा हो जाएगी तो हम लोगों के साथ बैर क्यों नहीं साधेगी तुम बिल्कुल पराभूत हो जाओगी इस तरह से उसमें समझाया अब तो के के को भी चिंता हो गई और उसके मुह उसका मुह लाल लाल हो गया और सांस जो है वो लंबी चलने लगी बोली कि देख मंत्रा आज ही मैं राम को जुबराज बनने की जगे बन में भेज़ देती हूँ और भरत को जल्दी से जल्दी में जुबराज बनाऊंगी देखती हूँ कि इसके लिए क्या उपाय करना चाहिए तो मंत्रा ने ही बताया कि पहले जब संबरा सुर के साथ जुद्ध करने के लिए गय थे दतरजी तो उस समय जो बात हुई थी वो तुमको भूल गई क्या अथवा याद है तब ही तुम छिपाए रही हो क्या मेरे ही हूँ से सब कहलाना चाहती हो कहके ही ने कहा कि नहीं तुम जरूर बता अईसा क्या उपाए है रामडने क्या जाएं और भरत को हैं तो बोले कि देवा, सुरुफमक बोड़ा था कुकिया ने कहा कि जब दैवा, सुरुफमक बोड़ा था तब राजर क्यों के यसाथ तुमारे पजिए बुच्ठ करने के लिए गयफे इंड़की सहाढ़ा करने के विए वेजयन कूँने शातम लम्यत्रासिषिन वजहा वेजयन कि नमक नगरी में संबरासुनमक राजरा रहता था संबरासुन और इंड़के साथ इसका जुद्गधोरा था उस अंगलौम में वो लोगों को बहुत मारता था राजा दसरत ने उसके साथ गुंज़ दिया उस समय असुर ने दसरत को बड़ा दुख पनुचाया तो तुम ने उस बेहोश हो गए दसरत तो तुम ने उनकी रक्षा कर ली वो तो अस्तरत से दस्टप्रश्ट हो गए थे तो उसी समय राजा दत्रम ने तुमको दो बर दिये थे तो देवी तुमने कहा था कि मैं अभी दो बर नहीं रूँगी बाद में बर दूँगी अर भी क्या ही हम देवी तो यही वा सहिता पुरा मुझे तुम मालूम नहीं था कहते ही थी तुमने तो ये बास हमको महरानी बताया कि राजा ने हमको दो बर दिये तो मैंने कह दिया हम अभी नहीं लेंगे बाद दे लेंगे तो एक बर से तुम रामा अभिशेख की जो सामंग्री है उनको बलात रोक दो और राम चंदर को बन बर बासी बना दो चौदा बरस के लिए चौदा बरस इसलिए कि जब चौदा बरस राम राज से दूर रहेंगे तो चौदा बरस में प्रजा का श्ने भरत के प्रती स्थिन हो जाएगा तो अभी तुम कुप घौन में जाओ और वहां जा करके मैला बस द्धारण करके और आप हुशन से खेंक करके और वहां पढ़ जाओ और दूसरे बरस भरत को एक बरसे भरत को रजा और दूसरे बरसे राम संद्र को बन बाच ये तुम बाच लो हम जानते हैं कि राजा जो हैłości कामी है और वह तुमको नाराज नहीं करेगा और वो तुम्हारे लिए प्राण भी छोड़ देगा और तुम्हारा आतिक्रमन नहीं करेगा एक बात है कि राजा बहुत सी चीजें तुम को देना चाहेगा परन्तु तुम लेना नहीं जब वो सपत कर ले तब उसको तुम बताना और उन दोनु बरों की याद दिलाना रामम प्रब्राजया रेनी नव बरशानी पंच चो भरतक प्रियताम राजा प्रिशिया पार्थि वर्शभा राम बन में जाएं और भरत राजा हुएं इस तरह से तुम्हारे पुत्र का और तुम्हारा बनौरत पूरा हो जाएगा और एवं प्रब्राजितस चैवा राम अराम भविश्यते तब राम राम नहीं रहेंगे राम अराम हो जाएंगे तो इस तरह से उसने अनर्थ को अर्थ के रूप में ग्रहन करा लिया अब तो कही कही बहुत प्रफन और मन्सरा से बोली कही कही तो बड़ा बड़े आश्चर्ज में पड़ गई और बोली कि देखो ये मन्सरा जो है ये कितनी बुद्धिमती है अरे वो कूबड़ी मैं नहीं पहचानती थी तुम को कि तुम इतनी श्रिष्ठा भिधाई नहीं हो ऐसी अच्छी सला देती हो तुम और इतनी अच्छी हो तुम असल में हम तो अब तुम्हें दुनिया में जितनी कूबड़ी हैं उनके महारानी के पर्द पर तुम्हरा भी शेक करते हैं प्रफिव्याम असिकुप जाना मुत्तमा बुद्धिनिस्टे और मेरी भलाई में तो तुम हमेशा लगी रहती हो हमको राजा के मन का पता नहीं था देखो ना लोग मन में क्या रखते हैं और उपर उपर से क्या करते हैं तो ये जो तुम्हारा बक्षख्खन जो है ये उबड़ी होने के कारण भीचे को दबा हुआ है और कंधे की ओर जो उचाई है वो अवस्य ये तो जेसे कमल तक उचा गया हो इस प्रकार सरमाए हुए कमल के समान है जब आदमी का किसी से राग होता है तब उसमें भूर बुब्भी हो जाते हैं उसकी गुराई भी अच्छाई लगने लगते हैं देखो तो तुम्हारी जान कैसी भरी भरी हैं और तुम्हारे बक्षख स्थं कितने बड़े-बड़े हैं और मुद तुम्हारा कैसा चंद्रमा के समान है अरे तुम तो बड़ी सुन्दर हो ये कमर पर तुम्हारे करदनी कैसे सोभा पाती है और सब मरा ये के कंद का बर्रण करे कि तुम्हारा तो कुबजा असल में तो तुम बहुत सुन्दर हो जब मनुश्य का किसी के प्रती अन्पूल मन होता है तब उसमें सुन्दरता दीखने लगती है का देखो ये माला तुमको सोने की मैं अभी देती हूँ और जब भरत का अभी शेख हो जाएगा और राम चंदर बन में जाएंगे तो बहुत बढ़िया सोना से तपाए हुए सोना से तुम्हारा मैं आभूशन बनवाए दूँगा और तुम्हारे लिए तुम्हारे मुख पर सिलक चित्र बिंदी सोने की बिंदी बना करके लगाऊंगी और सुभ आभरन दूँगी और अच्छे बस्तर धारन कराके देवता की तरह रखोंगी और सब आभूशन धारन करके दर्दासिया जो है वो तुम्हारे पाउं दबाया करेंगी तो नारा हैं अब तो मंत्रा ने कहा कि देवी जी संज्या पर सोते सोते कोई काम नहीं बनता है आप तो अपना पलंग तो छोड़ती नहीं है और बात सारी कि सारी करते हैं उठो और जो काम हमने कहा है वही करो और अब उसके उस्ताहित होने पर उन्होंने अपने बस्ता भरण को खेक दिये और जा करके कोफ भून में बैठ गई और कुजा के उन्होंने कहा कि अरी कुजा अब तुम मुझे या तो मरा हुआ देखेगी कि मैं मर गई हूं अथवा ये देखेगी कि भरत राजा हो गए हैं हमको दुनिया की कोई चीशने चाहिए हमको तो केवल भरत का राज जी चाहिए और राम का बंगमन चाहिए इसके सिवाए मैं और कुछ लेने वाली नहीं हूं उतने सिखाया मंतराने के देखो महराने जब तक राम की सपत न खाएं राजा तब तक तो उनकी बात पर विश्वास नहीं करना नहीं तो वो कह करके भी बदर जाएंगे अब तो महरा जाके को भरती पर सो गई और नाराय जैसे कोई किनरी स्वर्ग से गिर गई हो और आपने क्या क्या करना है इसकी तब उन्होंने सूचना बनाए लिए अब मंतरा की बातों में आगनी लंबी साम चलने लगी कैसे ही करना